नमस्कार and I welcome yours to Manoj Singh. Now Indian passport जो कि अगले साल तक बहुत ताकतवर होने वाला है। मैं ताकतवर इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि इंडियन पीपल की डिमांड पूरे वर्ल्ड में काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही है। इसमें आपको वीज़ा की ज़रूरत भी नहीं है, आप डायरेक्टली उस कंट्री में वीज़ा फ्री ट्रैवल कर सकते हैं। आप ये सोच रहे होंगे कि हमें ये बताएगा कौन कि Indian passport स्ट्रांग हो चुका है, तो हमें ये बताएगा हेनली पासपोर्ट इंडेक्स। अभी रिसेंटली थाईलैंड ने ये अनाउंस किया है कि वो इंडियंस के लिए वीज़ा फ्री कर देंगे। मैं तो कहूँगा कि ये इंडिया की सॉफ्ट पावर को दर्शाता है, क्योंकि थाईलैंड ने इस वक्त इंडिया के अलावा सिर्फ ताइवान का ही वीज़ा फ्री किया है। और ये ऐसा नहीं है कि थाईलैंड ने इंडियंस के लिए सालों साल के लिए ये वीज़ा फ्री कर दिया है, ये सिर्फ छः महीने के लिए है, क्योंकि अगले कुछ महीने तक थाईलैंड में टूरिस्ट सीज़न रहता है। इस वजह से थाईलैंड ने इंडियंस के लिए ये वीज़ा फ्री किया है। लेकिन ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ छः महीने के लिए है। थाईलैंड ने ये भी नीचे से लिखा है कि अगर इसमें ताइवान को बेनिफिट दिखता है तो वो इसे परमानेंटली भी कर सकते हैं। और इस साल थाईलैंड ऐसा करने वाला दूसरा देश है। अब आप बोलोगे पहला देश कौन सा है? भाई पहला देश है श्रीलंका। आप श्रीलंका में भी बिना वीज़ा के घूम सकते हैं। और कुछ समय पहले ये बात उठी थी कि बिम्स्टेक के जितने भी देश हैं, क्या उसमें वीज़ा फ्री हो सकता है या नहीं। कई लोगों का मानना था कि बिम्स्टेक में अगर वीज़ा फ्री हो गया तो दुनिया की सबसे बड़ी इकोनॉमी यहीं के देशों की होगी। जैसा कि आप लोग जानते ही हैं, इंडिया एक बहुत बड़ी मार्केट है। इंडिया को लुभाने के लिए हर देश अपने तरीके से काम कर रहा है। श्रीलंका ने कुछ ही समय पहले जब वीज़ा फ्री किया तो थाईलैंड ने भी अब कर दिया। नेपाल, नेपाल में हम बिना वीज़ा के जा सकते हैं। आप नेपाल से इधर इंडिया और इंडिया से नेपाल बिना वीज़ा के घूम सकते हैं। वहीं बांग्लादेश में भी ये बात उठी थी क्यों ना वीज़ा ख़त्म कर दिया जाए इंडिया और बांग्लादेश के बीच, लेकिन ऐसा होना इम्पॉसिबल है क्योंकि बांग्लादेश में कई ऐसे लोग हैं, कई ऐसे रोहिंग्या मुसलमान भी हैं वहाँ जो कि इंडिया में आ सकते हैं। इन रोहिंग्या मुस्लिम को जो कि बर्मा से इन्हें भगाया गया था, ये आधे तो इंडिया में आ गए, आधे से ज़्यादा 23-24 लाख के करीबन ये बांग्लादेश में हैं। वहीं म्यांमार की बात करें तो वहाँ मिलिट्री शासन है। मिलिट्री शासन में ये करना बहुत ही इम्पॉसिबल है, मगर म्यांमार के नीचे जो थाईलैंड है इसने ये पहल कर दी है तो सभी कंट्रीज़ में ऐसा हो जाएगा। सभी कंट्रीज़ जैसे कि यूएसए, यूके, फ्रांस हो गया, जर्मनी हो गया, रसिया हो गया, ये सभी कंट्रीज़ इंडिया को लुभाने में लगे हैं, क्योंकि 2030 तक इंडिया चौथा सबसे बड़ा लार्जेस्ट ग्लोबल स्पेंडर बन जाएगा 2030 तक। और ये सब कंट्रीज़ इंडिया को इसलिए लुभा रही हैं क्योंकि billions of dollars, billions of dollars Indians in countries में जाकर खर्चेंगे।
जिससे इनकी आमदनी बढ़ेगी, ये कंट्रीज़ अमीर होंगी। इसी वजह से सभी कंट्रीज़ हल्के हल्के करके इंडियंस को वीज़ा फ्री कर रही हैं। अब आप सोच रहे होंगे, वेट, इंडियंस कितना खर्चा कर देते होंगे बाहर जाकर? तो ये खर्चा मामूली नहीं है, 150 बिलियन डॉलर। 150 बिलियन डॉलर तो कितनों कंट्रीज़ की जीडीपी नहीं है जितना इंडियंस बाहर स्पेंड कर दे रहे हैं। बाकी इंडियंस 2030 तक ट्रैवलिंग में कितना खर्चा कर देंगे, तो ये है 500 बिलियन डॉलर। समझ सकते हैं आप, एक साल में 500 बिलियन डॉलर जिस कंट्री में जाएंगे वो कंट्री तो वैसे ही मालामाल हो जाएगी। वेट, क्या इंडिया इतना रिच हो जाएगा कि 2030 तक 500 बिलियन डॉलर ट्रैवलिंग में ही खर्चा करेंगे? तो नहीं।
इंडिया में एक परसेंट लोग ऐसे हैं जिन पे अस्सी परसेंट संपत्ति है, बाकी उसके अलावा मिडिल क्लास, फिर लास्ट में बचे हुए गरीब हैं, जो कि इंडिया के 97 परसेंट लोगों को दर्शाता है।
वहीं जब आप वीज़ा के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको पाँच हज़ार रुपये वैसे ही देने पड़ते हैं, और अगर आप यूरोप के लिए या फिर अमेरिका के लिए अप्लाई करेंगे तो ये खर्चा दोगुना बढ़ जाता है। तो यही है कि इंडियंस अगर वीज़ा फ्री कंट्रीज़ में जाते हैं तो ये पाँच हज़ार एक सौ रुपये उनके बच जाएंगे, और यही पाँच हज़ार एक सौ रुपये वो वहाँ की इकोनॉमी में खर्च करेंगे, जो कि वहाँ की सरकार चाहती है। और रही बात, अगर हम हेनली पासपोर्ट इंडेक्स में जाते हैं तो इंडिया की रैंक है इसमें 86, जो कि बुरी ही है। और अगर थाईलैंड जैसे कुछ और देश इंडिया के लिए वीज़ा फ्री करते हैं तो इंडिया की रैंक इससे स्ट्रांग हो जाएगी।